स्तोत्र बत्तीस, इकतीस। पाप स्वीकार के पश्चात का आनंद। दाऊद का एक मस्की। धन्य है वह जिसका अपराध क्षमा हुआ है, जिसका पाप मिट गया है। धन्य है वह जिसे ईश्वर दोषी नहीं मानता, जिसका मन निष्कपट है। जब तक मैं मौन रहा, तब तक मेरे निरंतर कराहने से मेरी हड्डियाँ छीजती रहीं, क्योंकि दिन रात मुझ पर तेरे हाथ का भार था। मेरा शक्तिरस मानो ग्रीष्म के ताप से सूखता रहा। मैंने तेरे सामने अपना पाप स्वीकार किया। मैंने अपना दोष नहीं छिपाया। मैंने कहा, मैं प्रभु के सामने अपना अपराध स्वीकार करूँगा। जब तूने मेरे पाप का दोष मिटा दिया, इसलिए संकट के समय प्रत्येक भक्त तुझसे प्रार्थना करता है। बाढ़ कितनी ऊँची क्यों न उठे, किंतु जलधारा उसे नहीं छू पाएगी। प्रभु, तू मेरा आश्रय है, तू संकट से मेरा उद्धार करता और मुझे शांति के गीत गाने देता है। मैं तुम्हें शिक्षा दूँगा, तुमको मार्ग दिखाऊँगा, तुम्हें परामर्श दूँगा और तुम्हारी रक्षा करूँगा। ना समझ घोड़े या खच्चर जैसे न बनो, जिन्हें लगाम और राज से बाध्य करना पड़ता है, नहीं तो वे तुम्हारे वश में नहीं आते। दुष्ट को बहुत से दुख झेलने पड़ते हैं, किंतु जो प्रभु पर भरोसा रखता है, उसे प्रभु की कृपा घेरे रहती है। धर्मियों, उल्लसित होकर प्रभु में आनंद मनाओ। तुम सब जिनका हृदय निष्कपट है, आनंद के गीत गाओ।